Yogesh Technical को Subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें यूज़फुल वीडियो देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम एक Window Air Conditioner की Fan Blade को कैसे बदला जाता है वो जानेंगे। आज मैं आपको दो प्रकार की ब्लेड को बदलने का तरीका दिखाऊंगा तथा दोस्तों हम अक्सर जो गलतियां करते हैं वो भी मैं बताऊंगा और जो अच्छी आदतें हमें अपनानी चाहिए वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताता चलूँगा। दोस्तों अगर आप इस क्रिया में निपुण हैं तो आप वीडियो को स्किप कर सकते हैं, लेकिन वीडियो को Like और Share अवश्य कीजिएगा। और जो नए दोस्त टेक्नीशियंस हैं, अगर आपको यह तरीका जानना है तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि दोस्तों इसमें मैं वो सभी तमाम बातें करूंगा जो हमें अक्सर ब्लेड करते हुए ध्यान रखनी चाहिए, क्या करें क्या ना करें, ये सभी बातें वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले जब आप कार्य शुरू करें तो सभी औजार आपके पास होने चाहिए जो हमें चाहिए, स्क्रू ड्राइवर, स्पैनर सेट, जो भी आपको इसमें ज़रूरत पड़ेगी। और उसके बाद आपको साइडों में से वो सभी स्क्रू खोलने हैं जो इस हमारे हीटिंग कोयल को अलग कर सकें। तो इसलिए आपको ध्यान से यह कार्य करना है और आपको इस कार्य को करते हुए एक हेल्पर की आपको मदद अवश्य लेनी होगी। उसके बाद आप स्पैनर से Fan Blade का नट खोलिए बिल्कुल आराम से। अगर नट में जंग लगा है या फिर नट काफ़ी ज़्यादा है तो ज़्यादा दबाव ना दें, आप उसको किसी लिक्विड की सहायता से या उस पर पानी डालकर उसे थोड़ा सा नरम होने दें ताकि आपको खोलने में आसानी हो, क्योंकि कई बार हम ज़्यादा जोर लगा देते हैं तो हमें चोट लगने का खतरा बना रहता है, इसलिए आपको ध्यान से करना है। उसके बाद जब नट खोल लें तो आप फ़ैन के पीछे हल्के सा उसको आपको पुश करना है। अगर वो आराम से निकलता है तो ठीक है, नहीं तो आप किसी प्लायर की सहायता से या फिर स्क्रू ड्राइवर की सहायता से आपको उसे थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की उसको पुश करना है, ज़्यादा ज़ोर से आपको उस पर प्रहार नहीं करना है, यह आप जान लीजिए। उसके बाद आप आराम से Fan Blade को निकाल लीजिए और हीटिंग कोयल को ज़्यादा पीछे ना लेके जाएँ, उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों हीटिंग कोयल को उतना ही पीछे लेके जाएं जितनी आपको ज़रूरत है, जिससे आप आसानी से कार्य कर सकें, क्योंकि कई बार कोयलें काफ़ी जर्जर और पुरानी होती हैं तो अगर आप ज़्यादा उसको पीछे तरफ लेके जाएंगे तो पाइप पंच होने का या ब्रेजिंग ओपन होने का खतरा बना रहता है। इसलिए आपको यह काम बहुत सावधानी से करना है। और अक्सर हम गलती यहाँ करते हैं, हम उसको ज़्यादा पीछे ले जाते हैं जिससे हमारी गैस निकलने का खतरा बना रहता है। तो दोस्तों जैसे ही आप हीटिंग कोयल के स्क्रूओं को ध्यान से देखिए, सभी पॉइंटों को जहां से हमें उसे खोलकर उसे अलग करना है। पीछे की तरफ दो नट होते हैं और साइडों में तीन तीन या चार चार नट हो सकते हैं। यहाँ पर आपको लॉक भी मिल सकता है जिसको आपको बहुत आराम से निकालना है, क्योंकि जो हमारी हीटिंग कोयल है वो लॉक में फंसी होती है, इसलिए आपको ज़बरदस्ती नहीं करनी है, नहीं तो आपका लॉक टूट सकता है, जिससे कि बाद में वाइब्रेशन होने की समस्या उत्पन्न हो सकती है। इसलिए दोस्तों जब भी आप सिस्टम को खोलें सबसे पहले उसकी कंडीशन पर ध्यान दीजिए। अगर कोयलें काफ़ी पुरानी हैं, जर्जर हैं, तो कोयल को पीछे की तरफ ना लेके जाएं, नहीं तो गैस लीक होने का खतरा बना रहता है। और आराम से आपको कोयल ऊपर उठाकर उसे फिर पीछे की तरफ ले जाना है, ताकि आपका स्पैनर या आपका प्लायर आसानी से लग सके। जैसा आपने देखा पीछे वाले जो क्लिप थी उसमें हमें नट खोलना पड़ा था एक फ़ैन ब्लेड को निकालने के लिए, लेकिन इसमें जो दोस्तों हम ये फ़ैन ब्लेड निकालेंगे इसके अंदर एक लॉक दिया हुआ है, इसलिए आपको लॉक भी मिल सकता है और नट भी मिल सकता है। आपको फिर धीरे धीरे कोयल को ऊपर उठाकर उसको पीछे की तरफ लेके जाना है। इतना ही लेके जाएं कि आपका स्पैनर या आपका प्लायर आसानी से लग सके। और कोशिश कीजिए कि फिन्स मुड़ने ना पाएँ हमारी हीटिंग कोयल की, क्योंकि दोस्तों अक्सर फिन्स मुड़ जाती हैं जो बाद में हमारी परेशानी का सबब बनती हैं। और मैं आपको बता देता हूं कि फ़ैन ब्लेड को आप जब निकाल लें तो उसकी जो लॉक्स हैं, यानी कि जो हमारा खांचे है जो सॉफ्ट में फंसता है, उसको ध्यान से देखिए और उसी के अनुरूप आप नई फ़ैन ब्लेड लेके आएँ। जैसा कि आप देखिए यह जो खांचा है ये बिल्कुल प्लेन हो गया है, बिल्कुल गोल हो गया है। इसके अंदर एक खांचा होता है, जैसा हम हमारे वॉशिंग मशीन के टाइमर की जो नोब डालते हैं उसमें खांचा बना होता है, ऐसा ही ये खांचा होता है। जो देखिए इस शाफ्ट पर भी एक शेप बनी हुई है और उसी के अनुरूप हम ब्लेड को अंदर डालते हैं। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है, कोयल को पीछे नहीं लेके जाना है और ब्लेड को आप अपने साथ लेके जाएं और दुकान से सेम टू सेम ब्लेड लेके आएँ, क्योंकि दोस्तों कई बार ब्लेड सेम ज़रूर होती है लेकिन उसके जो ये फ़ैन ब्लेड होते हैं इनमें कोई अंतर होता है या फिर जो हमारा बीच में सुराख होता है इसमें भी कोई अंतर हो सकता है, इसलिए आप फ़ैन ब्लेड साथ लेके जाएं दुकान से लेने के लिए। तो दोस्तों देखिए ये फ़ैन ब्लेड नहीं है, इसको डालने से पहले आप इसे अच्छी तरह से जांच लें क्या इसमें कोई ब्रेकेज तो नहीं है या फिर इसका जो ये खांचा है ये क्या सही है, क्योंकि दोस्तों जो ये खांचा है, जो ये शेप है, यही इस फ़ैन ब्लेड को इस शाफ्ट से मजबूती से जोड़ेगी। इसलिए आपको एक बार शाफ्ट में डालकर इस फ़ैन ब्लेड को देख लेना है और उसको घुमाकर देख लेना है क्या इसकी ग्रिप सही बन पा रही है, क्योंकि इसे हम सिर्फ लॉक से ही टाइट करेंगे, इसमें कोई नट नहीं है। इसलिए आपको यह श्योर करना है कि हमारी फ़ैन ब्लेड बिल्कुल सही उस खांचे में फिट होनी चाहिए, ताकि उसको फिर ऐसी समस्या का सामना दोबारा ना करना पड़े। क्योंकि कई बार दोस्तों जैसे खांचा फिट नहीं आता तो हम इसको ज़बरदस्ती फंसा देते हैं और बाद में हमारे लिए इसे निकालना मुश्किल हो जाता है, जिससे कि हमारा जो फ़ैन ब्लेड है वो दुकानदार फिर वापस नहीं लेता। इसलिए आपको ये सभी चीज़ें पहले ही करके देख लेनी है। ऐसा नहीं है कि आपने फ़ैन ब्लेड को अंदर डाल दिया और लॉक डाल के आपने सभी चीज़ें वैसे ही कर दी और बाद में आपको पता लगे कि फ़ैन ब्लेड तो ठीक तरह से फिट नहीं हो पाई। इसलिए आपको फ़ैन ब्लेड डालकर लॉक लगाने के बाद फ़ैन को थोड़ा चलाकर देखना है और देखना है कि वो कहीं से लग तो नहीं रही और क्या फ़ैन ब्लेड आपके पुराने फ़ैन ब्लेड के अनुरूप है। कई बार क्या होता है कि विभिन्न कंपनियों के जो फ़ैन ब्लेड होते हैं वो लगभग सेम ही होते हैं और उनके जो टर्न होते हैं उनमें डिफरेंस हो सकता है। इसलिए आपको ये सभी चीज़ें पहले ही चेक कर लेनी है और उसके बाद लॉक लगाने के बाद आप उसकी टाइटनेस को चेक कीजिए, क्या वो लूज़ तो नहीं रह रही, क्योंकि दोस्तों अगर वो लूज़ रह जाएगी तो फिर जल्दी से वो जैसी पहली फ़ैन ब्लेड फरी हुई थी ऐसे ही यह फरी हो जाएगी। इसलिए आपको यह ध्यान रखना है। लॉक लगाने के लिए आपको नोज प्लायर का इस्तेमाल करना होगा, ये आपको जानना जरूरी है। इसलिए आप उचित टूल्स का ही इस्तेमाल करें ये प्रक्रिया करते हुए।
तो दोस्तों हमने अब वो प्रक्रिया पूरी कर ली है। अब हम इस कोयल को वापस इसकी जगह लगाएंगे। इसको लगाते हुए भी आपको काफ़ी सावधानी इस्तेमाल करनी होगी। वहाँ पर अगर धूल मिट्टी है तो उसे साफ़ कर दीजिए ताकि कोयल का बैलेंस बना रहे, वो ऊंची नीची ना हो। और इससे पहले आप फ़ैन को चलाकर देख लीजिए अपने हाथ से कि वो कहीं पर लग तो नहीं रही पीछे हमारा जो कवर है वहाँ से, या फिर जब हम इस हीटिंग कोयल को फिट करेंगे तब वो फिंस से टच तो नहीं हो रही। ये सभी दोनों चीज़ें आपको देखनी है और आपको बिल्कुल ऊपर की तरफ से हटाकर कोयल को इसके अंदर बिठाना है। आपको सभी लोग बिल्कुल एग्जिट लगाने हैं और ज़्यादा ज़बरदस्ती नहीं करनी है। आपको धीरे-धीरे आमने सामने के नटों को टाइट करना है, यानी स्क्रू को टाइट करना है। और आप ध्यान रखिए कि कोई भी स्क्रू अलग से ना हो, जो आपने खोले हैं वही स्क्रू हो। अगर हम कई बार लापरवाही कर देते हैं कि हमें स्क्रू वो नहीं मिल पा रहे तो हम कोई भी स्क्रू लगा देते हैं, इससे आपको नुकसान होने की संभावनाएं बढ़ जाएंगी। क्योंकि स्क्रू अगर लंबा होगा तो जैसे हम आप इस साइड से टाइट करेंगे तो वो हमारी हीटिंग कोयल में अंदर चले जाने की संभावनाएं बन जाती हैं। और लॉक को बड़े ध्यान से फिट कीजिए, लॉक को टूटने मत दीजिए, नहीं तो बाद में वाइब्रेशन से हिलने की समस्या उत्पन्न हो जाएगी। इसलिए आपको इस कार्य में जल्दबाजी नहीं करनी है दोस्तों, बिल्कुल आराम से करना है। उसके बाद दोस्तों आराम से सभी स्क्रू को ऐसे ही खोलना है जैसे आपने उनको खोला था, टाइट करना है जैसे आपने उनको खोला था। तो दोस्तों मैं कुछ ज़रूरी बातें आपको बता देता हूँ। ब्लेड को डालने से पहले उसकी जांच अवश्य कर लें, यह आपको ध्यान रखना है। उसके बाद दोस्तों अगर एसी ज़्यादा पुराना है तो पाइप को ज़्यादा जर्जर है तो हीटिंग कोयल को ज़्यादा पीछे की तरफ ना लेके जाएं, इतना ही लेके जाएं जितना आप आराम से टूल्स आपके लग सकें, आप वो कार्य कर सकें। और दोस्तों जहाँ से जो स्क्रू खोलें ध्यान से देखें और वहीं पर वो स्क्रू लगाएं, क्योंकि अगर इसमें गलती हो जाती है तो गैस लीकेज की संभावनाएं बढ़ जाती है दोस्तों। और मैं आपको यह बता देना चाहता हूं कि आजकल जो Window Air Conditioner आ रहे हैं उनमें ये जो कार्य हैं ये बिल्कुल आसानी से हो जाते हैं। जो पहले वाले Window Air Conditioner आते थे उनमें काफ़ी प्रॉब्लम आती थी, क्योंकि उनके अंदर काफ़ी एसेसरी होती थी जो हमें स्टेप बाय स्टेप खोलनी पड़ती थी। लेकिन आजकल आराम से आप ये फ़ैन ब्लेड बदल सकते हैं, क्योंकि जो फ़ैन ब्लेड हैं वो भी आजकल लॉक टाइप आने लगी हैं जो आराम से निकल जाती हैं और आराम से डल जाती हैं। तो दोस्तों वीडियो को Like और Share अवश्य कीजिएगा, चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। तथा आप मेरे को Facebook, Twitter, Instagram पर भी उपलब्ध पा सकते हैं। और एक मेरा नया चैनल है इंडियन वैक्सीनेशन, आप उसे भी Subscribe कीजिए। धन्यवाद।